नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। पैसे रखने के लिए खरीद लो अब एक तिजोरी। 16 मई को बैसाख पूर्णिमा, सात राशियों के लगने वाली है लॉटरी। दोस्तों, हिंदू धर्म में पूर्णिमा का विशेष महत्व है, वो भी बैसाख पूर्णिमा का। जी हाँ, बैसाख माह की आखिरी तिथि को बैसाख पूर्णिमा का पावन पर्व मनाया जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण जी के परम मित्र और सहपाठी सुदामा जब द्वारका में श्री कृष्ण जी से मिलने आए तो भगवान ने उन्हें इस व्रत का महत्व बताया। इस व्रत के प्रभाव से ही सुदामा की दरिद्रता का नाश हो गया। मान्यता है कि इस दिन बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था, इसीलिए इसे बुद्ध पूर्णिमा भी कहा जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हिंदू पंचांग के अनुसार बैसाख पूर्णिमा इस बार 16 मई 2022 सोमवार को है। ध्यान रहे कि बिना चंद्र ग्रहण की पूर्णिमा का व्रत पूरा नहीं माना जाता। इस दिन चंद्र दर्शन करने से चंद्रदेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, बता दें कि बैसाख पूर्णिमा 15 मई को रात्रि बारह बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होकर 16 मई को रात्रि नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर समाप्त होगी। बैसाख पूर्णिमा को सभी तिथियों में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन पवित्र नदी में स्नान करने व दान करने से कष्टों से मुक्ति मिलने की मान्यता है। बौद्ध धर्म में भी इस दिन का विशेष महत्व है। इस दिन महात्मा बुद्ध की पूजा की जाती है, क्योंकि भगवान बुद्ध का जन्म भी इसी दिन हुआ था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साल का पहला चंद्र ग्रहण भी 16 मई पूर्णिमा के दिन ही लगेगा। यह एक पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा। भारतीय समयानुसार इस चंद्र ग्रहण की शुरुआत 16 मई की सुबह सात बजकर अंठावन मिनट से होगी और समाप्ति दोपहर ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर होगी। खास बात तो यह दोस्तों कि पूर्णिमा सोमवार की पड़ रही है और साथ ही साथ इस बार की बैसाख पूर्णिमा पर कई सारे दुर्लभ और अद्भुत शुभ संयोग का निर्माण हो रहा है। इस बार 16 मई को बैसाख पूर्णिमा के दिन सर्वार्थ सिद्ध योग और अमृत सिद्ध योग का निर्माण हो रहा है, जिसके कारण इस दिन माता लक्ष्मी जी कुछ राशियों पर बेहद ही प्रसन्न हो चुकी हैं। जी हाँ दोस्तों दोस्तों पूर्णिमा की तिथि भगवान विष्णु जी को समर्पित होती है और पूर्णिमा तिथि के दिन माता लक्ष्मी जी काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इसी कारण से माता लक्ष्मी जी कुछ राशियों पर मेहरबान होने वाली हैं। अब इन राशियों की लॉटरी लगने वाली है। इनके अब रूठे हुए भाग्य जगने वाले हैं और साथ ही इनका भाग्य सातवें आसमान पर रहने वाला है। बता दें कि 16 मई को बैसाख पूर्णिमा के दिन कई अद्भुत राजयोग और धनयोग का निर्माण होने से माता लक्ष्मी खास कृपा कुछ विशेष राशियों पर होने वाली है। खासकर सात राशियां ऐसी हैं जिनकी लॉटरी लगने वाली है, जिनके ऊपर धन की देवी माता लक्ष्मी अपार कृपा बरसाने वाली हैं।
दोस्तों, बैसाख पूर्णिमा का महत्व बहुत ही ज़्यादा है। इस दिन आप भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना और माता लक्ष्मी की पूजा आराधना ज़रूर करें और भोग खीर का ज़रूर लगाएँ माता लक्ष्मी जी को और फिर आप पूरे घर परिवार में प्रसाद के रूप में वितरण करें। दोस्तों, खास बात तो यह कि इस बार 16 मई को बैसाख पूर्णिमा के दिन सर्वार्थ सिद्ध योग, अमृत सिद्ध योग और सोमवार के दिन और भी कई सारे अद्भुत शुभ संयोग बनने से माता लक्ष्मी खास कृपा कुछ राशियों पर पड़ने जा रही है। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियाँ कौन कौन सी है जिनको 16 मई के इस बैसाख पूर्णिमा के दिन लॉटरी लगने वाली है? तो आपसे अनुरोध है कि आज इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और पूरा अवश्य देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं खुशनसीब राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी लॉटरी लगने वाली है 16 मई बैसाख पूर्णिमा के दिन। जी हाँ दोस्तों, और इनके ऊपर अब धन की देवी माता लक्ष्मी का अपार कृपा बरसने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को मिस न बिल्कुल ना करें, इसे शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों को भी शेयर अवश्य करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहले और खुशनसीब जो राशि आती है वो है यहाँ पर मेष राशि। मेष राशि की आपको बता दें कि अब आपकी लॉटरी लगने वाली है। अपार धन संपत्ति के मालिक बन सकते हैं, कारोबार का विस्तार कर सकते हैं, कारोबार में विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। साथ ही साथ कामयाबी के शिखर पर रहेंगे और अच्छे कारोबार का विस्तार कर पाएंगे। साथ ही साथ इसमें जो भी नई योजनाओं का काम, नई योजनाओं पर काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा और आपको अतिरिक्त यानी कि एक्स्ट्रा धन लाभ हो सकता है। व्यापार के मामले में आप काफ़ी लकी रहेंगे। जो कार्य आपके अधूरे पड़े हैं उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे, यानी कि आपको कई प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी, महत्वपूर्ण सफलताएं मिलेंगी। यानी कि इसमें आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और साथ ही साथ आप इसमें जो भी कार्य आपके अधूरे हैं उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। यानी कि आप इसमें महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त करेंगे और साथ ही साथ आप बिजनेस व्यापार का विस्तार कर पाएंगे। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के को अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बरसेगी। 16 मई को वैशाख पूर्णिमा के दिन अब आपकी किस्मत और भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। बता दें कि आप इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। नौकरी में आपको उच्च पद की प्राप्ति और प्रमोशन के योग बनेंगे। व्यापार स्थल पर चल रही मंदी का दौर खत्म होगा और व्यापार में जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। अपार धन संपत्ति के मालिक बनेंगे। कई प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े हैं पेंडिंग उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ इसमें लॉटरी सट्टा में विशेष भाग आजमाएंगे तो विशेष लाभ होगा। अब अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है जिसकी लॉटरी लगने वाली है वो है सिंह राशि।
सिंह राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत चमकने वाली है, भाग्य का उदय होगा। माता लक्ष्मी कृपा से अपार धन संपत्ति के मालिक बन सकते हैं और समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में लोकप्रियता बढ़ेगी, समाज में एक अलग पहचान बनेगी। साथ ही साथ समाज में किसी की मदद कर सकते हैं और किसी की मदद ले सकते हैं। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपका भाग्योदय होगा। साथ ही साथ बता दें कि बैंक से कोई लोन वगैरह मंजूर होंगे। इस लोन के मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामले में काफ़ी सुधार होगा। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी और इसमें आप प्रॉपर्टी के मामले में, ज़मीन के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर धनु राशि। धनु राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी। भगवान माता लक्ष्मी कृपा से अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। साथ ही साथ बता दें कि घर में कोई शुभ मंगल कार्य, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा, शादी ब्याह का आयोजन हो सकता है। घर परिवार में अब खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा, नई नई योजनाओं का लाभ मिलेगा, नए कारोबार का विस्तार कर सकते हैं। साथ ही साथ धन संपत्ति के मामले में आप काफ़ी लकी रहेंगे। व्यापार स्थल पर चल रही मंदी का दौर खत्म हो जाएगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। जो कार्य आपके अधूरे पड़े हैं उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि है वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के को अब आपकी किस्मत बहुत तेजी चमकेगी। 16 मई को बैसाख पूर्णिमा के दिन विशेष लाभ होगा। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। अब आपकी गरीबी के दिन चले जाएँगे और माता लक्ष्मी कृपा से अनेक प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। जीवन में सफलताओं के आप मार्ग खुलेंगे। साथ ही साथ इसमें भाग्य आपका बहुत तेजी से चमकेगा। शिक्षा के क्षेत्र में सुधार होगा। अब अगली यानी जो छठवीं जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि के आपको बता दें कि अब 16 मई को माता लक्ष्मी कृपा से अपार धन संपत्ति प्राप्त होगी। अच्छे प्रकार यानी कि नई योजनाओं का लाभ मिलेगा, अच्छे कारोबार का विस्तार कर पाएँगे। साथ ही साथ जो कार्य आपके अधूरे पड़े हैं उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। सफलता कदम चूमेगी। बता दें कि इस समय आपके घर परिवार में कोई शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा, शिक्षा के क्षेत्र में सुधार होगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ खत्म हो जाएगी, स्वास्थ्य को लेकर जो परेशानियाँ थी वो आपकी दूर हो जाएगी। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपके घर में किसी भी प्रकार कोई कमी नहीं रहेगी। बता दें कि इसमें कारोबार का विस्तार कर सकते हैं, बिजनेस व्यापार में आप अच्छी खासी सफलताएँ प्राप्त करेंगे और साथ ही धन संपत्ति श्रम के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। व्यापार पर चल रही अब मंदी का दौर खत्म हो जाएगा, अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। यानी कि इसमें आप बहुत जल्द सफलता प्राप्त करेंगे और अच्छा खासा लाभ देखने को मिलेगा। यानी कि इसमें आपको पैसे के मामले में कमी नहीं महसूस होगी और इसमें आप विदेश की यात्राएँ कर पाएँगे, विदेश जाने के सपने पूरे होंगे। साथ ही स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ खत्म हो जाएगी। स्टूडेंट के लिए प्रतियोगी परीक्षा और कंपटीशन में विशेष लाभ होगा। बता दें कि बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा, बड़े भाई बहनों से आपको लाभ हो सकता है। अब अगली यानी जो यहाँ पर यानी कि यानी राशि आती है, साथ में जिसकी लॉटरी लगने वाली है वो है यहाँ पर दोस्तों बता दे मीन राशि। मीन राशि के आपको मीन राशि के को बता दें कि अब आपकी लॉटरी लगने वाली है। माता लक्ष्मी की खास कृपा आपके और आपके घर, पूरे घर परिवार पर बनी रहेगी। बता दें कि जो भी कार्य करेंगे, सफलता प्राप्त होगी, जो भी निर्णय लेंगे, सफलता हासिल होगी। अनेक प्रकार की योजनाओं का लाभ मिलेगा। बता दें कि धन संपत्ति के मामले में आप काफ़ी लकी रहेंगे। व्यापार स्थल पर चल रही मंदी का दौर खत्म होगा और नए बिज़नेस व्यापार की शुरुआत करेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आप खास आपको उपलब्धि प्राप्त होगी। महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा, अच्छे कारोबार का विस्तार कर पाएँगे। बता दें कि धन संपत्ति के मामले में आप काफ़ी लकी रहेंगे। इसमें आपका व्यापार तेज़ी से चलेगा। दोस्तों, इसलिए तो कहा है कि पैसे रखने के लिए खरीद लो अब एक तिजोरी। जी हाँ दोस्तों 16 मई को वैशाख पूर्णिमा सात राशियों की लगने वाली है लॉटरी। जी हाँ दोस्तों, इन सात राशियों पर अब धन की देवी माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बरसेगी। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और एक लाइक करके आप बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा, कमेंट में लिखेगा जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी।